नमस्कार दोस्तों मेरा नाम है राहूल और हम देख रहे हैं अब्जेक्ट टोरेंटिट प्रोग्रामिंग इन प्याच्पी और दोस्तों हमारे इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे बात करने वाले हैं एक magic method प्याच्पी 5 का जो की जिसका नाम है आटो लोड तो आटो लो प्रेन कर पाएं एक long run में एक लंबे time में आपको कल को कोई नए features add करने हैं कुछ भी कोई नए existing feature में change करना है या फिर एक कोई specific functionality या कोई library आपने एक project के लिए बनाई उसको आप दूसरे जगा पर use कर पाएं यह सब features है objective oriented programming के इनी की वज़े से ही oops जो concept है उसका invention हुआ औ तो देखिए object oriented programming का जो base है वो क्या है वो है classes तो किसी भी एक project में आप छोटे से या चोटा project है medium level का पर project बनाएंगे तो उसमें आप एक specific चीज़ के लिए एक object बनाते हैं जैसे हमारा पहले वीडियो था कि हमने बात कि एक table भी object है एक monitor भी object है तो हर चीज़ का एक object बनता डाले तो product है एक object है इस सरह से multiple object multiple classes आप बनाते जाते हैं तो अभी तक जो हमारे वीडियो में हम लोग देख रहे थे उसमें हम क्या कर रहे थे कि एक class बनाई class A फिर हमें कोई दो classes बनानी थे हमने उसी के नीचे class B बना ली और तीसरी बनानी थी तो उसी के नीचे class C बना अभी तक वो हम पढ़ रहे हैं समझ रहे हैं तो उसके लिए ठीक है लेकिन अगर आप practical objects practical projects की बात करेंगे तो मानली जी आपने एक छोटा सा project भी बनाना तो उसमें 10 से 15 classes बनना मामूली बात है और अभी तक जो हमने testing की जो हम पढ़े उसमें हमने 2 function बनाए 3 function बनाए लेक इसके लिए एक solution आप करते हैं जो use किया जाता है अब यहां पर एक नया folder बना दीजिए new folder मानली जी इसका नाम मैंने देदी है classes ही हम इसका नाम देदेते हैं और इसके अंदर आप एक एक class के लिए एक एक नई file बनाते जाए यह बहुत standard सा process है मानली जी मैंने एक abc.php ब यहां एक class बना दी class abc और इसके अंदर इसके functions या variables या जो भी बनाती है इससे तरह से अगर मुझे एक दूसरी class बनानी xyz तो मैं एक नई file बनाऊगा xyz.php और इसके अंदर मैं एक नई class बनाऊगा xyz class xyz और इस तरह से इसके functions और इसके variables मैं बनाता जाऊँगा ठीक है तो अब इस class को इसमें access करने के लिए ऐसा नहीं है कि मैं यहां पर बस dollar abc is equal to new abc करेंगा तो बन जाएगा क्योंकि देखिए हैं मैं इस file को access करना चाहता हूं तो error आती है fatal error class abc not found in index on line 3 यह on line 3 हम लोग access करने की तो कोशिश करने हैं लेकिन वो class हमने index.php में define नहीं किये हमने दूसरी जगा एक file बनाई है लेकिन उसके बारे में php interpreter को कुछ नहीं बता कि आपने कौन सी file कहां बनाई है तो उसका simple solution जो हम लोग php में करते हैं अब file include कर लीजे include once classes slash abc.php और यह error चली जाएगी क्योंकि अब वो class उसको यहाँ पर मिल गी इसी तरह से अगर आपने एक दूसरी class मेना है xyz तो उसको भी आप include कर लीजे classes slash xyz.php बना पाएंगे कोई error नहीं आएगी इस तरह से लेकिन इसमें भी problem है उसमें problem क्या है कि अभी तो हमने दू classes बनाई है तो हमने include कर लीजे चलता है लेकिन जैसे अभी मैं बात कर रहा था कि हम 15-20 classes बन जाते हैं या कोई बड़ा project आ गया मानले जिए उसमें 50 classes बन गई या जो अभी framework हम देखते हैं बने में code igniter है लेवल है उनकी सैक्ड़ों classes है सैक्ड़ों या जैन की तो शायद हजारों है दोड़ाई हजार शायदों मुझे याद नहीं है मतलब काफी सारी classes है अगर आप डेट सो से 200 classes भी आपके किसी project में बन गई तो अब आप यह सोचे कि यहां पे आपको डेट सो लाइने include करने मे जाएंगी files और वो भी सिरफ एक file में अगर आपको index.php आपने कोई और file बनाई PHP तो उसमें आपको कोई class से यह वहां पर फिर आप include करोगे code के बीच में आपको कहीं चीए तो फिर आप include करोगे वो जो फिर जो basic concept है objective programming का की code manageability sorry code maintainability वो चली जाती है तो उसका solution क्या है दो उसका autoload क्या solution है अब यहां पर जहां भी आपको classes include करने हैं जो आप अपने PHP फाइल बना इंडेक्स फाइल हम बना रहे हैं यहां पर ऊपर एक function declare कर दे तो function underscore underscore autoload तो यह autoload function क्या करता है कब call होता है पहले हम यह देखते हैं कब call होता है जब भी आप यहां पर किसी class का object बनाना किसी भी class को access करना चाहरे है object करना बनाना जरूरी नहीं है अगर उसका static function आप किसी class का use करते हैं तो बिना object बनाए भी आप access कर सकते हैं जैसे कि static variable static members वाले वीडियो में हमने देखा तो कोई भी class अगर आप access करना चाहरे हो किसी भी तरह से आप उसका object बना रहे हो उसका function call कर रहे हो उसका variable call कर रहे हो कुछ भी आप किसी भी तरह से कोई class access कर रहे हो तो वो देखता है कि यहां पे वो class उससे पहले define होनी चाहिए अगर वो define नहीं है तो यह function call होता है autoload औ और उसमें वो parameter pass कर देता है dollar class ने मतलब dollar class ने मैंने मैंने दे दिया वो उसको समझने के लिए कि class का जो नाम है ABC या XYZ वो as a parameter इस autoload function में receive हो जाता है हमारे पस अब हम यहां पर उसके साथ कुछ भी कर सकते हैं तो कुछ भी करने के लिए क्या करना है हमें हमें basically उसको फारन यही है कि यहां पर आप पर आप पस class का नाम आया तो उस class के नाम के भीचे आप .php लगा दोगे तो वो file का नाम हो जाएगा और उसको फिर हम असानी से include कर सकते हैं include once classes जो कि हमारा folder है जिसके नदर हमारी classes पढ़ी है तो class name.php simple अभी आप देखें यह मैं इसको हटा देता हूँ तो यहां पर हमारा पस क्यारर आती है fatal class, fatal error, class abc not found या अगर सिरफ x, y, z होगी तो भी same error आएगी इस तरह से लेकिन यह अगर function हमारा call होता है यह function हमने define करके रखा है तो यह error नहीं आएगी क्यों कि जब php interpreter ने index.php file access की उसने देखा कि यह class abc उनको चाहिए यहां पर class नहीं मिली उसको define की हुई तो उसने automatically यह function autoload call कर दिया जैसे कि मैंने पहले वीडियो में introduction में ही बताया कि magic functions वह है जो automatically किसी भी specific event पर call होते है तो जो यह जब हम class call करते हैं उसका code नहीं मिलता है तो यह function call होता है उसमें यह हमें class का name pass हो जाता है यहां पर हमें मिल जाता है उसके साथ हम चाहें जो कि हम कर रहे हैं तो include कर लेते हैं ताकि वह error नहीं आए अब हमारा काम क्या होगे अब हम जितने भी कितने भी classes बनाने है इस classes folder के अंदर ए वी सी एक्षोजे डी एफ जिये चाहें यह जितनी चाहें आप 10 classes बनाएं 50 बनाएं 100 बनाएं 1000 classes बनाएं कोई फरक नहीं बढ़ता आपको सिरफ यह function लिखना है और कोई भी दूसरी file include करन नहीं है और यह एक function आप उपर declare कर दीजिए और नीचे फिर उन classes का आप use कर सकते हैं तो यह होता है दोस्तों autoload function अब अपने next वीडियो में हम लोग देखेंगे constructor function के बारे में वैसे आप लोग सब उसके बारे में अल्रड़ी जानते होंगे लिगिन फिर भी एक वीडिय कि अवीडिय बारे में लोग मेंड़ में ऑने पह सकते हैं के लोग में में कानी हम सुप से सकते हैं